देश एक तरफ कोरोना महामारी से जूझ रहा है तो दूसरी तरफ देश के कई हिस्सों में सुपर साइक्लोन अम्फान तबाही मचा रहा है। कई चुनौतियों से जूझते हुए भी प्रधानमंत्री तूफान के संकट पर भी पूरी निगाह रखे हुए हैं। प्रधानमंत्री ने कहा है कि तूफान से भारी नुकसान हुआ है, ऐसे मुश्किल भरे हालात में पूरा देश पश्चिम बंगाल के साथ है। जिन लोगों पर तूफान से असर हुआ है उनकी मदद करने में कोई कसर बाकी नहीं रखी जाएगी। आपको बता दें कि इस खतरनाक तूफान ने दो राज्यों में भारी नुकसान पहुंचाया है। इनमें पश्चिम बंगाल और ओडिशा शामिल हैं। तूफान ने कई लोगों की जान ले ली है और तट के आसपास के इलाकों के घर तबाह हो गए हैं। PM मोदी ने ट्वीट में लिखा है कि चक्रवात की वजह से पश्चिम बंगाल में काफी नुकसान हुआ है। मैंने इस तबाही का मंजर देखा है। इस चुनौतीपूर्ण वक्त में पूरा देश पश्चिम बंगाल के साथ खड़ा है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि वहां के लोगों के हालचाल ठीक हों। हालात ठीक करने के लिए लगातार प्रयास जारी हैं। प्रभावित इलाकों में एनडीआरएफ की टीमें हालात का जायजा ले रही हैं और उन्हें ठीक करने में जुटी हुई हैं। इसके अलावा सभी वरिष्ठ अधिकारी भी हालात पर नज़र रखे हुए हैं और पश्चिम बंगाल सरकार के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। पीएम के साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी ट्वीट किया है कि इस सिलसिले में पूरी मदद की जाएगी। वो चक्रवात अम्फान पर नज़र बनाए हुए हैं और संबंधित अफसरों के साथ लगातार संपर्क में हैं। गृह मंत्री ने कहा है कि उन्होंने उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से भी बात की है। तूफान से पैदा हालात पर हर संभव मदद करने का भरोसा दिया गया है। प्रधानमंत्री की यही कार्यशैली उन्हें दूसरे राजनेताओं से अलग बनाती है। चाहे corona virus के संक्रमण का मामला हो या दूसरे संकट, कोई भी राज्य हो, वो न केवल पूरी नज़र रखते हैं बल्कि जल्द से जल्द हालात सुधारने के लिए भी दिशा निर्देश देने में देरी नहीं करते। तो प्रधानमंत्री जिस तरीके से लगातार जागरूक बने रहते हैं और हर समस्या का जायजा खुद लेते हैं, यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर भी अपनी नज़र टिकाए रहते हैं, यही उनकी खासियत है जो उन्हें अलग बनाती है, विशेष बनाती है।